हेलो दोस्तों, welcome back to Hindi explanation of latest Chinese drama the long ballad episode 14 and 15। Scene शुरू बियर डिवीजन से होता है, जहां एक सैनिक आके बताता है सुन ने अपनी सेना को टैंक की यूनिफॉर्म पहनाई है और वो शोजू की तरफ रवाना हो रहे हैं। ग्रेट खान का ऑर्डर है कि जो भी फैसले लेने में लापरवाही करेगा वो मारा जाएगा। ये सुनकर आउतू हंसने लगता है और बोलता है, बियर डिवीजन का फेमस सरदार असली में एक डरपोक है। कासे उसका गला जोर से पकड़ देता है पर उसका जनरल उसे छुड़वा देता है। आउदू कहता है, अगर तुमने मुझे मार डाला तो तुम ईगल डिवीजन को हरा देने का आखिरी मौका भी गंवा दोगे। कमांडर ली मेरा भाई है, वो मेरे लिए कुछ भी कर सकता है, वरना तुम मुझे कभी भी मार सकते हो। दूसरी तरफ सुन मुजिन और अपनी सेना पे आकर बोलता है, मुझे पता चला है तू काशी अपनी आर्मी को लेकर शोजू की तरफ जा रहा है, हमें उनसे पहले पहुंचना होगा वरना हमारा सारा प्लान खराब हो जाएगा। चंगा को एक सैनिक आके बताता है कि बीए डिवीजन यहाँ आ चुकी है। चंगा बोलती है, इनकी दोबारा आने की हिम्मत कैसे हुई? सैनिक बोलता है, वो अपने साथ यहीं के किसी इंसान को भी लाया है। चंगा नीचे देखती है तो बीए डिवीजन की सारी सेना खड़ी होती है। कासे चंगा से बोलता है, देखो मैं साथ में किसको लेके आया हूँ। तब वो वहाँ आउदू को लेकर आते हैं और वो चंगा के सामने उसे बहुत बुरी तरीके से पीटने लगते हैं। वो बोलते हैं, हमारे लिए गेट खोलो वरना हम इसे तब तक मारते रहेंगे जब तक इसकी मौत ना आ जाए। चंगा गेट खोलकर बाहर जाने को बोलती है पर बाकी जनरल्स उसे रोक देते हैं और बोलते हैं, वो गेट के बहुत नज़दीक खड़े हैं, अगर हमने अभी दरवाज़ा खोला तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। आउदू बार बार बोलने लगता है कि मैं एक जनरल बनूंगा और उनके सामने तीन बार सर झुका के प्रणाम करता है, इसलिए नहीं ताकि वो उसे बचाने आए, बल्कि इसलिए क्योंकि उसने एक जनरल होने की सारी जिम्मेदारी निभाई। चंगा बोलती है, तुम मेरा इंतज़ार करो, मैं तुम्हें बचाने आ रही हूँ। पर बाकी जनरल उसे जाने नहीं देते और बोलते हैं, तुम उसके लिए पूरे शोजू को खतरे में डालोगी। चंगा अपने आप को बहुत बेसहारा समझती है और रोने लगती है। तभी आउदू जोर से चिल्लाकर बोलता है, डेजू हथिया लिया गया है और हमारे लिए कोई नई सेना नहीं आ रही है। काशी का जनरल अपनी तलवार उठाकर आउदू को मार डालता है। कुछ ही समय बाद वहां सुन की सेना भी पहुंच जाती है। जनरल जैंग कहते हैं, उसने तो बोला है कि कोई सेना नहीं आ रही, तो वो कौन है? चंगा बोलती है, वो असाइल कबीले वाले हैं जिन्होंने हमारी ड्रेस पहनी है, हम इन्हें शोजू के नज़दीक भी नहीं आने देंगे। चंगा हजार सैनिकों के साथ गेट के बाहर जाती है और उनसे लड़ने लगती है। तू कासे ये देखकर कि उनकी हार हो रही है बियर डिवीजन को वापस लौटने को बोलता है, पर चंगा उसके जनरल को भागने नहीं देती और उसे पूरी तरीके से मारने लगती है। ही दूरी पर खड़ा सुन कहता है, तू काशी ने हमारा सारा प्लान बिगाड़ दिया है, अब यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे ही वो जाने को होता है वो देखता है एक सैनिक चंगा के पीछे से उस पर वार कर रहा था। सुन उस पर तीर चलाकर उसे मार डालता है और फिर वहाँ से चला जाता है।
चंगा भी उस जनरल को मार देती है और अवधू की मौत का बदला ले लेती है। आखिर में चंगा बहुत निराश होती है और खुद को चारों तरफ से केवल लाशों से ही घिरा हुआ पाती है। अगले सीन में अवधू को शहीद का दर्जा दिया जाता है और उसका अंतिम संस्कार जनरल सैल्यूट देकर किया जाता है। अब वो कोई अनजान इंसान नहीं था, बल्कि शोजू का जनरल था जिसने अपने देश के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी थी। शोजू में राशन की कमी थी और शहर को असाइल कबीले वालों ने सीज कर रखा था, इसलिए गोंगसुंग हैंग ने एक तरीका सोचा और शुफोंग के हाथों असाइल सुन को एक लेटर भिजवाया। चंगा भी एक तरीका लेकर आती है और वो बोलती है, हम पीछे हटने का नाटक करके असाइल कबीले वालों को शोजू की कमांड संभालने देंगे और जैसे ही वो शहर के अंदर आएंगे तो उनके आसपास सूखी लकड़ियों को रखकर उनमें आग लगा के पूरे कबीले को ही जला डालेंगे। गवर्नर कहते हैं पर इससे शोजू भी नहीं बचेगा और लास्ट में यहाँ के लोग रेफ्यूजीज बन के रह जाएंगे। मैं शोजू को टैंक के लिए प्रोटेक्ट नहीं करता हूँ, बल्कि यहाँ के लोगों के लिए करता हूँ। रात होने पर गवर्नर असाइल सुन से मिलने आते हैं। सुन भी उनसे मिलने अकेले आता है। सुन कई समय से बैटल लड़ता हुआ आ रहा था। गवर्नर ने उसके तरीकों के बारे में सुना होता है। ज़्यादातर असाइल कबीले वाले निर्दय और क्रूर मिजाज के थे, पर वो बाकियों से अलग था। उनका राशन जलाते वक्त भी उन्होंने किसी निर्दोष की जान नहीं ली थी। गवर्नर शोजू असाइल सुन को सौंपने को तैयार था, बस वो यही चाहता था कि वो शोजू में रहने वाले लोगों को प्रोटेक्ट करके रखे। यहाँ तक वो ये भी बोलते हैं, इसके बदले में असाइल कबीले वालों को एक संतुष्ट तोहफा भी दूंगा। असाइल सुन उससे वादा करता है कि मैं लोगों की रक्षा अच्छे से करूंगा। अगली सुबह गवर्नर मैंशन में गोंगसुंग सबके साथ खाना खाता है और सबको उसका साथ देने के लिए शुक्रिया अदा करता है। मैडम को गवर्नर की बातें सुनकर पता चल जाता है कि वो खुद को शोजू के लिए कुर्बान करने वाले हैं। उसके बाद गवर्नर चंगा को स्टडी रूम में बुलाते हैं और उसे सारी ज़रूरी चीज़ें जैसे कि उसका टोकन और शोजू के सारे नक्शे देते हैं और बोलते हैं, मैंने शोजू को असाइल सुन को सौंपने का फैसला ले लिया है और वो बदले में शोजू को प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार है। चंगा पूछती है, किस कीमत में? गवर्नर कहते हैं, कीमत है मेरा सर। वो बोलते हैं, मैं शोजू को टैंक की प्रिंसेस के हाथों में सौंप कर जा रहा हूँ, मुझे इस बात की संतुष्टि है। सीनियर क्वीन बताते हैं कि उन्होंने हाउदू के मुंह से उन्हें प्रिंसेस पुकारते हुए सुन दिया था और समझ गए थे ये कोई महल का इंसान होगा। चंगा बोलती है, मेरा नाम ली चंगा है, मैं प्रिंस जियांग चैंग की बेटी हूँ, पर अब मैं एक राजकुमारी नहीं रही। मैं लोगों की रक्षा के लिए आपका साथ देना चाहती हूँ। मुझे सोचने का मौका दीजिए, मैं पक्का कोई तरीका निकाल ही दूंगी। गवर्नर कहते हैं, उन्होंने असाइल कबीले वालों को कई बार हराया है, वो उससे नफरत करते हैं। शोजू को बचाने के लिए उनकी नफरत को मिटाना पड़ेगा और उसका एक ही तरीका है।
वो आखिर में कहते हैं, मेरी वाइफ और युआन का ध्यान रखना। चंगा बहुत दुखी मन से वादा करती है कि वो हमेशा मैडम और युआन का ध्यान रखेगी। गवर्नर सीनियर क्वीन और जू फोंग को फ्यूचर में चंगा को फॉलो करने को बोलते हैं। गवर्नर ने अपना मन बना लिया था, इसलिए चंगा और सीनियर क्वीन कुछ नहीं कर पाते सिवाय गवर्नर को अपनी आंखों के सामने तलवार निकालकर खुद को मार डालने के। मैडम भी स्टडी में आ जाती है। वो गवर्नर की मौत पर दुखी तो होती है, पर फिर भी ये बात जानती है कि उन्होंने ये सब लोगों की रक्षा के लिए किया था। वो चंगा और सीनियर क्वीन को बाहर जाने को बोलती है ताकि वो कुछ समय गवर्नर के साथ बिता सके। वो गवर्नर के साथ अपनी पुरानी यादें याद करती हैं और बोलती हैं, आप बहुत बहादुर हैं जो अपनी जान लेने से पहले एक बार भी नहीं सोचा, पर एक माँ होने के नाते मैं एक सेल्फिश हूँ। उम्मीद करती हूँ हमारी बेटी अच्छे से बड़ी होगी। फिर वो उसी तलवार से अपना गला भी काट देती है। स्टडी रूम में अचानक से ऑकवर्ड साइलेंस होने पर चंगा और सीनियर क्वीन अंदर आते हैं तो देखते हैं मैडम ने भी गवर्नर के लिए अपनी जान दे दी थी। दूसरी तरफ सुन गवर्नर को एक ग्रेट हीरो बताता है और उनकी मौत के सम्मान में वाइन गिराता है। अगले दिन असाइल सुन अपनी पूरी सेना को लेकर शोजू के बाहर आता है। चंगा सफ़ेद कपड़े पहनकर गवर्नर और मैडम की कब्र के सामने सर झुकाती है। तभी वह हाउदू आता है और पूछता है, तुम टैंग की राजकुमारी होने के बावजूद भी इनके आगे सर क्यों झुका रही हो? चंगा बोलती है, क्योंकि वो इसके लायक हैं। वो ये भी बोलती है, मैं जानती हूँ तुम मुझे मारना चाहते हो, पर मेरे लिए हर दिन जिंदा रहना मौत से भी बदतर है, क्योंकि मेरे सभी अपने मारे जा चुके हैं और मुझे मेरे घर से निकाल दिया गया है। अभी शोजू को मेरी ज़रूरत है। वो गवर्नर के हेड वाला बॉक्स उठाकर वहाँ से निकलने लगती है और बोलती है, सब कुछ ठीक करने के बाद मैं खुद तुम पे चली आऊँगी। हाउदू भी उसे जाने देता है। शोजू शहर सरेंडर करने वाला था, इसलिए चंगा को डर था कि असाइल कबीले वाले अंदर आकर तबाही मचाएंगे। वो सीनियर क्वीन और जूफोंग को युआन और गवर्नर के ज़्यादातर पर्सनल प्रॉपर्टी लेकर शहर छोड़कर चले जाने को बोलती है और जहां तक रही उसकी बात तो वो वहीं रुककर शोजू को गार्ड करेगी। वो पहले ही अपना घर खो चुकी थी, अब वो टैंक को भी नहीं खोना चाहती थी। उसके बाद चंगा गवर्नर का हेड लेकर सरेंडर करने को अकेले आती है और अपना सर झुकाकर गवर्नर का हेड असाइल कबीले वालों को पेश करती है। मूजिन बॉक्स चेक करता है और सुन को आकर बोलता है, ये गोंगसुन का ही हेड है। चंगा मूजिन की आवाज़ पहचान लेती है और ऊपर देखती है। सुन के मुखौटा पहनने के बावजूद वो सुन को पहचान लेती है।
सुन को भी पता चल जाता है कि चंगा उसे पहचान चुकी है, तब वो अपना मुखौटा उतारता है। चंगा उसका चेहरा देखकर शॉक हो जाती है और किसी तरह अपने इमोशंस को संभालती है। उसके बाद वो असाइल कबीले वालों को शहर के लोगों को बख्श देने को बोलती है, पर असाइल कबीले की सेना ऐसा करने से मना कर देती है और बोलती है, तुम्हारी वजह से हमारे कितने लोगों की जान गई है। तब चंगा बताती है उसने शहर में बारूद भर रखा है, अगर वो शोजू के लोगों को मारने के लिए इंसिस्ट करते रहेंगे तो शोजू के लोगों के साथ वो सब भी जलकर राख हो जाएंगे। सुन कहता है शायद मैं तुम्हें पहले बताया नहीं होगा, मुझे धमकियां पसंद नहीं है। चंगा कहती है चाहे तुम मेरी जान ले लो पर शोजू के लोगों को छोड़ दो। सुन उसकी रिक्वेस्ट के लिए मान जाता है पर एक शर्त पर कि चंगा को उसका स्लेव बनना पड़ेगा और उसे मास्टर की तरह सर्व करना पड़ेगा। शोजू के लिए चंगा ये अपमान सह लेती है और उसकी शर्त मान जाती है। दूसरी तरफ सीनियर क्विंग जूफोंग युआन को लेकर शहर छोड़कर चले जाते हैं। जैसे ही असाइल कबीले वाले शोजू के अंदर आते हैं वो चंगा को मार्केट के बीचों बीच बांध देते हैं। शोजू के लोग उसे देशद्रोही कहते हैं और गवर्नर और मैडम की मौत का जिम्मेदार उसे ठहराते हैं, क्योंकि सरेंडर करने के लिए वो अकेले गई थी। चंगा वहां बिना अपनी बात समझाए चुपचाप खड़ी रहती है। तब मुजिन वहां आके बोलता है कि ग्रेट खान और असाइल कबीला वहां के लोगों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये सुनकर शहर के लोगों को राहत मिलती है। मुजिन चंगा से पूछता है ये लोग तुम्हारी कुर्बानी नहीं जानते हैं बल्कि तुमसे नफरत करते हैं, क्या तुम इसके काबिल हो? चंगा गवर्नर की कुर्बानी को याद करती है और सोचती है उनकी कुर्बानी भविष्य में कोई याद नहीं रखेगा और बोलती है मुझे किसी भी बात का कोई अफसोस नहीं है। हाउदू भी वहाँ खड़ा होकर सब देख रहा होता है। वो चंगा की कुर्बानियों को समझता है इसलिए वहाँ से चला जाता है। रात को तू से गवर्नर मैंशन में सुन के पास आता है और बोलता है तुमने बिना ग्रेट खान की परमिशन के लोगों को जाने कैसे दिया? आज तक असाई कबीले की लड़ाइयों में हमने कभी लोगों को नहीं बख्शा है। सुन याद दिलाता है कि उसने भी ईगल डिवीजन का प्लान बिना परमिशन के बिगाड़ा था। वो तू कासे को धमका कर भगा देता है और उसके बाद मुजिन को शहर के नोटिस बोर्ड में ये खबर लगवाने को बोलता है कि कमांडर ली मारा जा चुका है। बाद में सुन चंगा के पास जाता है। चंगा बोलती है मेरी वजह से असाइल कबीले को बहुत नुकसान हुआ है, अगर तुम चाहते हो मैं तुम्हारे लिए काम करूं तो तू कासे और बाकी कबीले वाले मानेंगे? सुन कहता है कितने दुख की बात है, कमांडर ली मर चुका है। और यहीं पे एपिसोड 14 एंड 15 खत्म हो जाता है।